नमस्कारम, डिप्रेशन मानसिक रोग है, मन की प्राब्लम है और डिप्रेशन में हम दवाईयां भी लेते हैं, कई बार आयरवेदिक, कई बार ऐलोपेथिक, डाइट भी अपनी तरफ से सही करते हैं, जैसा तैसा लाइफस्टैल में भी बुद्लाव लाते हैं, लेकिन हमें कई बार पता नहीं चल पाता कि प्राब्लम दरसल है कहां, तो इस पहेली को सुलजाने के लिए आज की वीडियो में लेकर के आया हूँ, जिसमें मैं आपको बताऊंगा, कि हमारे अंदर सत्व, रजस, तमस, तीन गुन होते हैं, हमारी नेचर जो है, हमारी जो प इसको अगर आप चेक करना सीख लें, जो कि आज इस वीडियो में मैं सिखाऊंगा, कि क्या बड़ा हुआ है, क्या घटा हुआ है, और फिर आगे उसमें मैं बताऊंगा कि कैसे उसको ठीक करना है, तो आप इस पहेली को सुलजा लेंगे, ये वीडियो हर उस वेक्ती के लि आइरवेद, आदी से, हमारी रिश्यों की पावणी परमपरा से थोड़ा प्रेम रखते हैं, उन सब को ये बहुत मदद करेगी, मैंने इसके लिएक फॉर्म भी बनाया है, आपको मैं नीचे दे दूँगा, कि जिससे आप चेक भी कर सकते हैं, क्या बड़ा हुआ है सत्व रजस तमस, ये शब्द कईयों के तो फैमिलियर होंगे, कई लोगों को ये पहली बार सुने होंगे उनोंने, मैं इसके बारे में पहले चर्चा कर दूँ, कि जो सत्व होता है, इसको इंग्लिश में हम कहते हैं, गुड़नेस या कंस्ट्रक्टिव माइंड, या यूं कह द मतलब होता है, confused, है तो वो passionate, लेकिन confused है, और साथी साथ active भी है, passionate, active और confused person जो है, वो रजस है, और ऐसे विक्ति होते हैं, तुरंत हाइपर हो जाते हैं, तुरंत गुसे में भी आ जाते हैं, और उनको हर चीज में तुरंत चाहिए होता है, तो ये रजस है, तीसरा गुन है तमस, तमस का मतलब होता है, darkness, अंधेरा, और तमस का मतलब होता है, साथी साथ बहुत जादा, एक irritate भी जिसको हम कह देते हैं, negative, बहुत जादा dark feel करना, इस तरह की nature को हम तमस कहते हैं, तो ये तीन गुना आप समझ चुके हैं, इस में से अगर तो आप सत्व में हैं, means आप पीसफुल हैं, आप positive हैं, आप के अंदर कितनी positivity है, वो भी अभी मैं आपको एक form दूँगा, तो चेक कर लेना आप, तो अगर आप उस state में हैं, तब तो आपको depression नहीं सताएगा, जैसे ही आप तमस में या रजस में आते हैं, तो आपको depression थोड़ा आने लगता है, हल तमस थोड़ा उससे भी कम होना चाहिए, कई बosely होता है, रजस बहुत बढ़ जाता है, जिससे की विकति बहुत हाईपर हो जाता है, बहुत ज़ढ़ екदम हर चीज का बार भार हो करने लगता है, बहुत ज़दा भागना, दोड़ना, बहुत ज़दा उसका मन एक जगा त वो ही तितिती आने शूरू हो जाता ही, तो के बहुता है यह और पृच्पने सिरिक्र Gibson की खुचाने शुरू हो हैं after the लगना शुरू हो जाता है कई बार कई लोग मुझे आके कहते हैं मुझे सारी दुनिया बुरी लगती है ऐसे लगता है भाड में जाए सारी दुनिया इतना जादा नेगटिव फिल करते हैं तो उस अस्तिति के लिए ये आपको फॉर्म मैं बता रहा हूं इसको आप मैंने अ आपको उसके बारे में उस व्यक्ति के बारे में suitable लगे ज्यादा वाजिब लगे उसको टिक करना है बाद में नीचे टॉटल आ जाएगा टॉटल से पता चल जाएगा कि सत्वरजस तमस में से क्या ज़ादा बड़ा है क्या कम है और किस पे काम करना है फिर उसी इनसार सत् तो रजस्तमस चेक करना बताऊंगा, सबसे पहले पहला प्रश्ण है, आप प्राता सुबा कितने वज़े तक उठते हैं, इसकी तीन आप्शन हैं, पहली है सूर्य ओदे के बाद, दूसरी है सूर्य ओदे तक, और तीसरी है सूर्य ओदे से पहले, सूर्य ओदे का मतलता है सन तो इसमें से पहली option जो थी वो तमस की है, तामसिक वृत्ति की है, दूसरी second वाली जो मैं बोला करूँगा वो राजसिख के लिए है, तीसरी जो है last वाली वो सात्विक के लिए है, और इसी तरह दूसरा सवाल है, आप रात्री कितने बज़े सो जाते हैं, बारा बज़े के बाद, बारा बज़े से पहले, दस बज़े तक, या उससे पहले तो उसी में आ जाएगा तो तीसरा प्रश्ण है, आप कैसी पुस्तक पढ़ना पसंद करेंगे पहली ओप्शन है, कहानिया, नावल, या फिर पुस्तक पढ़ना ही पसंद नहीं करते यह first option है, दूसरी option है, शिक्षा, ग्यान, विज्ञान, ऐसी बुक्स आपको पढ़ना पसंद है तीसरा option है, आपको spiritual, peaceful, या बहुत जादा शांती भरी, अध्यात्मिक बुक्स पढ़ने का, scriptures पढ़ने का शौंक है तो यह पहली option कहानी और नावल, या बुक्स पढ़ना ही पसंद नहीं, दूसरा, शिक्षा, ग्यान, या विज्ञान, तीसरा अध्यात्मिक इसमें से टिक कर लेना है आपको जो जो अच्छा लगे उसके अगला प्रशन, जो चौथा प्रशन है, वो है आप कैसा संगीत सुनना पसंद करते हैं पहला option है, उदास, उदासी भरा गीत, या फिर गीत सुनना ही पसंद नहीं करते दूसरी option है, कमाल धमाल, means rock, जिसमें नाचना, जुमना, और एकदम, hard music, ऐसी option music, तीसरी option है, classical, peaceful, या हलका, मधुर, ऐसा संगीत सुनना पसंद है इसके अंदर आप अपने आपको गलत जज मत करिएगा, प्यारिटी से वही चीज बताइएगा जो आप करते हैं फिर इसके बाद आता है, आपकी अपने घर में व्यवार, सभाव, प्रतिक्रिया कैसी है आपका family आपको जज़ करके ये नमबर देगी, कि आपका व्यवार उनके साथ कैसा है प्रतिक्रिया यानि respond कैसा है, जब आपके साथ वह बाद चीज करते हैं, तो आप उनके साथ कैसा respond करते हैं तो उसकी options हैं, पहली option है, दुख, चिड़-चिड़ापन, चीखना, चिलाना, ये पहली option चीखना चिलाना में होता है कि अकेले में जैसे आप किसी के उपर नहीं चिला रहे हैं लेकिन फिर भी आप हर चीश के लिए चिला पड़ते हैं तो ये पहली आप्शन है तूसरी आप्शन है छोटी छोटी बात पर जल्दी गुसा आ जाना भड़क जाना तीसरी आप्शन है शान्त प्रसन और उत्साहित बहुत जादा उत्साह फील करना अपने आप में एक एनरजी फील करना ये तीन आप्शन है अगला सवाल जो है छटा सवाल जो है आपको रात में नींद कैसी आती है इसकी आप्शन है बहुत अधिक यहां बिल में हैं, वो डार्कनस में हैं, वो अंधिरे में हैं, अगर बहुत ज़्यादा ही सोता रहता है तो भी वो डार्कनस में है ये तमस की निशानी है, फिर आगया दूसरा सामान्य नींद, नार्मल नींद या सपनों वाली नींद, जिसमें सपने आते लेकिन गहरी और स्फूरती दायक यानि सुबह उटकर करके स्फूरती फील होती है और इन में से कोई आप्शन आप्टिक कर लीजिएगा तीन आप्शन थी साथवा सवाल है आप अपने शरीर वा मन की स्थिति कैसी अनुभाव करते हैं इसका आप्शन है पहला थकान निद् प्रमाद आलस मतलब इस तरह से बुजा बुजा कोई काम करने का कोई मन ही नहीं है बस ऐसे बैठे हुए हैं जैसे मैं आपको भी एक्शन करके बता रहा है ऐसे बैठे रहना ये हाथ पे हाथ धर के ऐसे मूँ बना के ये तमसिक तमस में जाने की निशानी है जरूरी नहीं होता कि आपको दवाईयां ही मदद करेंगी मैं आपको आने वाले वीडियो में बहुत सारे ऐसे टिप्स दे दूँगा कि तमस से कैसे बाहर आना है रजस से कैसे बाहर आना है सत्व में कैसे जाना है बहुत टिप्स है फिलहाल आप इतना समझ लो कि पहले सत्व रजस तमस हो तो यह पहल जो सवाल था कि आपको थकान, निद्रा, तंद्रा, आलस वगरा अगर आता है तो पहली आप्शन है दूसरी आप्शन है अत्यादिक जोश और बहुत ज्यादा परिवर्तन शिल्ड माइंड बदल सा जाना अभी पाच मिंट पहले यह सोच रहे थे पाच मिंट ब आपको अच्छा लगता है और आप सत्व में ठैर जाते हैं आखरी सवाल है आप समानिता कैसे वस्त्र या परिधान पहनना पसंद करते हैं पहली आप्शन है कैसे भी चलेंगे फटे पुराने कल के आज के छोटे बड़े लंबे फी के गाड़े कोई वस्त्र जो कपड़े आपको नजर आए सामने आपने डाल लिए और आपको कोई इसके बारे में समझ भी नहीं है आपको ध्यान भी नहीं जाता कि मेरे कपड़े फट रहे हैं मेरे कपड़े मुझे सवार के रखने हैं या मुझे साफ सुफरे पहनने हैं इतनी भी अगर आपको ध्यान नहीं जा बड़ा मेक अप करना, बड़ा बनना, ठनना, बड़ा बार बार कंगी करना शीशे में, बार बार आपको इस तरह के अगर मेक अप करना, इस तरह की अगर ओप्शन्स आपके मैंड में बार बार आपकी विचारों में आता है, तो समझ लिजिए आप राजसिक विचारों में चल रहे हैं, राजसी किस्तिती में हैं, मतलब passionate, active और confused, तो तीसरी option है, हलके भीले, खुले, लेकिन सुसजित, शान्त, एक लहजे, काइदे से भरे हुए, और एक disciplined, जिसको आप कह सकते हैं, कपड़े, जिसमें कुड़ता, पैंट, कुछ भी हो सकता है, लेकिन एक बड़े प पहनते हैं, बड़ा आपका लहजा है, तो समझ लो, सत्व में आपको, तो ये सारी options को fill करा के patient को आप चेक कर सकते हैं, नीचे option आजाएंगी, तीन किसमें आई, दो किसमें आई, एक किसमें आई, जिसमें ज्यादा आगई options, तो समझ लो, वो ज्यादा चीज बड़ी पेलर्जरों, मगवान शुरी किष्न में इतना कम हो ऊचाई, हिए अर्जुन, सत्व रजरों तीन गुन हैं, लेकिन मेरे को सत्व अप्रिय है, सत्व गुन के ओपर, जो काम करता है, जो सत्व गुन में रहने के कोशिश करता है, उसी तरह का जो लाइफ सेल बनाता है, मैं खतम करूं कि आप वो चीजे करने शुरू कर दो जो सत्व वाली ऑप्शन की हैं तो आपको समन में सात्रिक वृत्ति बढ़ने लग जाएगी आप डिप्रेशन फीली नहीं करेंगे और अगर आपको लगे कि मुझे तो बहुत सात्रिक भी अच्छा नहीं लग रहा मुझे तो कुछ करना है जिंदगी में मैं तो चाहता हूँ खुद कि मैं भागूँ दौरूँ काम करूँ तो आप सत्व और रजस मिक्स वाली चीजें कर लो तमस वाली सारी छोड़ जो तो आप देखोगे डिप्रेशन काम हो गया यह कुछ आपसंज मैं आपको शॉट कट बता रहा हूं कि अभी से आप समझ जाओगे कि अगर अपने तमस वाली आदतें छोड़ दी सत्व और रजस वाली अपना ली कुछ सत्व कुछ रजस की मिक्स मिली जूली तो आप अपना क करने लग जाएंगे दोड भागने लग जाएंगी तो यह थी आज की वीडियो जिसमें मैंने आपको चेक करना सिखाया सत्व रजस तमस अगली वीडियो में मैं आपको बताऊंगा साथ्विक डाइट क्या होती है तांकि आप अपने जरूरत के इसाब से वही चीज़ें सको जो आपको ज्यादा जरूरी है आज फिलहाल इतना ही नमस्कारम